हाय friends, मैं khushbu स्वागत करती हूँ आपके अपने channel khushbu ki duniya में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी ये चोली का डिज़ाइन जो blouse है लहंगा के लिए, ये 10 साल की लड़की के लिए है। तो ये बहुत सुंदर बन के आया है ये blouse का डिज़ाइन, तो मैं आपके साथ ये शेयर करूँगी। ये सेमी स्टिच लहंगा था और blouse इसका बनाना था जो मैं आपको बना के बताऊँगी। देखिए इसमें ये कपड़ा दिया हुआ था और ये मीशो से हमने मंगवाया था ये लहंगा ऑनलाइन, और इसमें ये blouse का दिया हुआ है फैब्रिक। और ये हम लाइनिंग का लेंगे। ये 13 इंच हमने लंबाई इसकी रखी है और 2 इंच इसकी हम नेक लेंगे। 5.5 इंच इसका हमने तीरा लिया है और 5.5 इंच, इंच ही हम इसका आर्म होल भी लेंगे। ठीक है, 5.5 इंच हमने तीरा लिया है, 5.5 इंच ही हमने इसका आर्म होल भी लिया है। और नीचे से जो इसका नेक है वो हमने 2.5 इंच लिया है और ऊपर से इसका नेक की चौड़ाई हमने 2 इंच रखा है। ठीक है, और ये बैक का पार्ट है, तो बैक का पार्ट में हमने अपने हिसाब से आप चाहें तो 3 इंच 3.5 इंच नीचे से रख लें और इस तरह से ये शेप दे दें। देखिए नीचे से हमने 3 इंच सीधा रखा है, आप चाहें अपने अकॉर्डिंग से रख सकते हैं 3 इंच 3.5 इंच। ठीक है, और इस पे हमने बैक का पार्ट रख दिया है। बैक, बैक का पार्ट रख करके और हम इसे कट कर लेंगे। उसके बाद अब हम इसमें नेक कट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से सीधा नीचे से सीधा कट करना है, हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा नीचे से कट करना है। और ये फैब्रिक को हम आधा कर लेंगे और उसके बाद हम ये, अ, फ्रंट का रख करके इस पे कट कर लेंगे। ठीक है, और फ्रंट ओपन हम नहीं रखेंगे क्योंकि इसमें बैक ओपन है, तो फ्रंट ओपन रखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। और इस तरह से हमने बैक पार्ट को भी इस तरह से रख लिया है। और जैसे लाइनिंग का फैब्रिक हमने कट किया था बिल्कुल उसी तरह से हमें ये कट करना है। ठीक है, और नीचे से भी जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट करके हटा देंगे। अब हमने फ्रंट का पार्ट लिया है और उस पर लाइनिंग रख करके हमने चला दिया है, इस पे सिलाई एक लगा दिया है। और हल्का हल्का जो भी कपड़ा एक्स्ट्रा मुझे लग रहा है वो कट करके हम हटा देंगे और इसके बाद उसमें हल्का हल्का कट लगा देंगे ताकि ये पलटने में कोई भी हमें प्रॉब्लम ना हो। और उसके बाद ऊपर से हम एक सिलाई लगा लेंगे। friends, ये नेक बनाने का बहुत ही आसान तरीका है, इसमें कोई भी आपको पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए इस तरह से हम कच्चा सिलाई कर लेंगे पूरी में। और उसके बाद हम बैक का पार्ट लेंगे। बैक का पार्ट में एक हमने लंबी सी डोरी 3 मीटर के करीब में बनाया है, जिसमें से हम आधा, अ, इसमें यूज कर रहे हैं। तो ये, अ, 2-2 इंच की है पट्टी और 2-2 इंच के गैप में इसे हमें इस तरह से मोड़ करके लगाना है।
और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके हटा देंगे। उसके बाद इस तरफ से भी हमें इसी तरह से करना है, ये देखिए। और उसके अंदर से लाइनिंग के फैब्रिक के अंदर में हम डाल करके दो इंच का गैप दे करके और दो इंच की पट्टी हमने ये ली है डोरी, इसे हम डोरी भी बोलते हैं। डोरी हमने बनाया है, डेढ़ इंच का कपड़ा कट करके हमने सीधा लगा लिया है। उसके बाद सुई के हेल्प से हम उसे पलट लिए हैं और इसके बाद हम ऊपर से इसमें देखिए सिलाई लगा देंगे। जैसे नॉर्मल डोरी हम ब्लाउज के लिए बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हमें करना है। एक सिलाई लगा करके और सुई धागा के हेल्प से उसे पलट देना है। और दो दो इंच की हमने डोरी कट किया है और उसके बाद इसमें हमने लगा दिया है। डोरी का काम हम आगे भी बहुत यूज करेंगे क्योंकि आगे भी हमें डोरी लगाना है ब्लाउज में, ऊपर भी और नीचे भी, तो मैं आगे आपको दिखाऊंगी। और इस तरह से हम इसमें फिटिंग की नाप ले लेंगे। और आगे की जो बैक का जो फ्रंट का जो पार्ट है उसमें हम हल्का हल्का आर्म होल में हल्का सा कट करेंगे। और उसके बाद डेढ़ इंच की पट्टी कट करके, पूरे पट्टी कट करके और इसमें हमें आर्म होल में लगाना है। ये देखिए वीडियो थोड़ा सा मैंने फास्ट किया है क्योंकि काफ़ी लंबी हो जाती है वीडियो। तो ये देखिए इस तरह से डेढ़ इंच की पट्टी हमने उरेब पट्टी आप कट कर ले और उरेब पट्टी कट करके और उसके बाद इसमें लगा ले और हल्का हल्का कट कर ले ताकि जब इसे हम पलटे तो फिनिशिंग के साथ ये पलट जाए। और इस तरह से उसको हम मोड़ लेंगे। मोड़ के लेने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा बचेगा उसे हम कट करके हटा देंगे और उसके बाद उसमें हाथ से हम तुरपाई कर लेंगे या हेम कर लेंगे, जो भी आप बोलते हो। और उसके बाद अब इसमें हम लेस लगाएंगे। लेस ग्रे कलर की लहंगा इसमें ग्रे लहंगा में दिया हुआ है तो मैंने ग्रे कलर का लेस लिया था। और ये लेस आपको आसानी से बीस मीटर, बीस रुपये मीटर के हिसाब से मिल जाएगा आपके लोकल मार्केट में। तो ये काफ़ी चल रहा है अभी ये लेस। तो इस तरह से आप ब्लाउज पर रख करके और लगा दें। देखिए इसमें दिया हुआ है ना आगे में भी ग्रे कलर का, तो इसीलिए मैंने ग्रे कलर का लेस लिया है और मुझे मिल भी गया था। आ, तो लगाने के बाद ये काफ़ी अच्छा लगता है देखिए, और बहुत प्यारा लग रहा था बनने के बाद ये ब्लाउज, इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आई थी। तो देखिए इस तरह से, और जो भी एक्स्ट्रा लेस है उसे हम कट करके हटा देंगे। और अब हम आगे में भी लगा देंगे, पूरी में हम लेस लगा देंगे, बस आर्म होल छोड़ देंगे क्योंकि इसमें सितारा दिया हुआ है तो वो चुभेगा, तो इसलिए मैंने नहीं लगाया है। और उसके बाद सीधा से हम एक सिलाई लगा लेंगे, ये देखिए, ताकि उल्टे जब हम उल्टे ना तो उसमें फिनिशिंग आए। और उल्टा में ये देखिए हमने पलट करके और उसमें फिटिंग का नाप दे दिया है, जो भी हमारा फिटिंग हो। और देखिए इस तरह से ये ब्लाउज बन के आया है आगे की ओर से ऐसे। और इसमें मैंने देखिए ऊपर से भी डोरी लगाया है क्योंकि नेक बड़ा है तो कहीं गिरे ना। और इस तरह से इसमें लटकन भी लगा दिया है और इसमें डोरी आप लगा सकते हैं आसानी, मैंने दिखाया नहीं है आपको लगा करके, लेकिन इस तरह से ये लग जाएगा आसानी से। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा।